Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की वीडियो शेयर करने लगी हूँ। Heavy hair oiling, remove tangles and single sleek braid की वीडियो शेयर कर रही हूँ। होप गाइस आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़ आप देख सकते हैं जशन को हमने करवाया है हेयर वॉश और आफ्टर हेयर वॉश अब उसके बाल अच्छी तरह से सूख गए हैं। मुझे उसके बालों में ऑयलिंग करनी है। ऑयलिंग के लिए हमेशा की तरह मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ। इस छोटे से कंटेनर में मैं मस्टर्ड ऑयल डाल लेती हूँ। इससे मुझे ना बड़ा अंदाज़ा रहता है कि मुझे उसके बालों में कितना ऑयल लगाना है, क्योंकि उसके बालों की लेंथ इतनी लंबी है कि उसके बालों में मुझे हमेशा ही हर हफ्ते हैवी हेयर ऑयलिंग करनी पड़ती है। काफ़ी ज़्यादा उसके बालों में ऑयल लग जाता है। मस्टर्ड ऑयल ही मैं बारह महीने उसके बालों में लगाती हूँ, क्योंकि इसी से उसके बालों, बाल इतने ज़्यादा सुंदर हुए हैं। डैंड्रफ, इचिंग, उसे ऐसी कोई भी गर्मी या सर्दियों में उसे ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये वाला ऑयल मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने अपने बालों में रिबॉन्डिंग करवाई हुई है, बट फिर भी मैं मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ। मुझे इसके रिज़ल्ट इतने ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो जशन के ना कभी भी मुझे कम, ऐसा नहीं होता कि मुझे कम, थोड़ा कम मैं ऑयल लगा लूँ, मुझे हमेशा ही उसके बालों में ज़्यादा ऑयल लगाना पड़ता है, क्योंकि उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं, बालों की लेंथ इतनी लंबी है कि बहुत ही ज़्यादा ऑयल लगाना पड़ जाता है। ऑयलिंग करने के बाद ना सबसे मुश्किल काम है कि मुझे टेंगल्स को रिमूव करना है, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है। चाहे हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसे नहीं है, बट टेंगल्स रिमूव करने में इतना ज़्यादा टाइम लगता है, इतनी उसे पेन होती है बालों में ना, पता नहीं कैसे इतने ज़्यादा टेंगल्स पड़ जाते हैं। कंडीशनर का या सीरम का यूज़ मैं बहुत ही कम करती हूँ जशन के बालों में, बहुत कम चीज़ें मैं उसके बालों में यूज़ करती हूँ, एक्सपेरिमेंट मैं बहुत कम करती हूँ उसके बालों में। सिर्फ मस्टर्ड ऑयल, आयुर शैम्पू, यही दो चीज़ें हैं जो मैं रेगुलर यूज़ कर रही हूँ। बड़े ही सुंदर, सबको उसके बाल बड़े सुंदर लगते हैं, बड़े अच्छे अच्छे मुझे कमेंट आते हैं उसके बाल ना, मतलब अगर जब हम कॉम्बिंग करते हैं या ब्रेड बनाते हैं ना, हमें खुद फील होता है कि बहुत हेल्दी बाल हैं उसके, बाल बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर हैं उसके। हफ्ते में दो बार मैं उसके बालों में ऑयलिंग करती हूँ, क्योंकि ना मतलब बहुत जल्दी ऑयल ऑब्जर्व हो जाता है उसके बालों में, तो मुझे दो बार ऑयलिंग करनी पड़ती है। पूरा वीक मैं उसके जूड़ा करके रखती हूँ, क्योंकि वो एक सिख बॉय है, हमेशा मैं जूड़ा करके पटका वेयर करके ही उसे रखती हूँ। तो अच्छी तरह से ऑयलिंग करने के बाद अब मुझे टेंगल्स को रिमूव करना है।
टेंगल्स को रिमूव करने के लिए मोटी वाली कॉम का मैं यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि उसके बालों में टेंगल्स बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं, तो इसीलिए मैं मोटी वाली कॉम का यूज़ करती हूँ ताकि ज़्यादा बाल भी ना निकलें और आराम से उसके टेंगल्स रिमूव हो जाएं। इसमें मैंने बहुत वीडियो में कम दिखाया है, थोड़ा फास्ट करके दिखाया है, बट टेंगल्स रिमूव करने में आधा घंटा लग जाता है, इतने ज़्यादा उसके बालों में टेंगल्स होते हैं। मोटी वाली कॉम का यूज़ कीजिए टेंगल्स रिमूव करने में, बड़ी ईजिली टेंगल्स निकल जाएंगे। और ऑयलिंग करके ही टेंगल्स को रिमूव कीजिए। बिल्कुल ड्राई सूखे बालों में अगर आप अटके निकालेंगे ना तो आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप उसके बाल देखिए इतने सुंदर लग रहे हैं ना कि मतलब कई लोग मुझे ये भी कमेंट करते हैं कि आप ना जशन की ट्रिमिंग करते हो, बट गाइज़ मैंने कभी भी उसके बालों में सीज़र का यूज़ किया ही नहीं है, कभी टच ही नहीं किया सीज़र। उसके बाल वैसे ही इतने सुंदर हैं, बिल्कुल बराबर है, लेंथ बालों की बिल्कुल बराबर है, बहुत ही सुंदर बड़े प्यारे बाल हैं उसके। तो देखिए ऑयलिंग भी मैंने कर दी है, टेंगल्स भी मैंने अच्छी तरह से रिमूव कर ली हैं। अब मुझे उसके सिंगल स्लीक ब्रेड बनानी है, जो कि इतनी ज़्यादा सुंदर ब्रेड बनी थी ना, बड़ी ही प्यारी ब्रेड लग रही थी। और ऑयली बालों में ना ब्रेड और भी ज़्यादा सुंदर लगती है की हुई। ऑयल आप देख सकते हैं कि उसके बालों में कितना ज़्यादा ऑयल लगा हुआ है, क्योंकि बिना ऑयलिंग के तो कोई भी हेयर स्टाइल, कोई भी ब्रेड या फिर जूड़ा भी अगर मुझे करना है तो मैं ड्राई बालों में बिल्कुल भी नहीं कर सकती हूँ। उसके बाल तो बिल्कुल हाथ में ही नहीं आते हैं। अच्छी तरह से टेंगल्स जब रिमूव हो जाते हैं ना तो उसके बालों में कॉम्बिंग करने का बड़ा ही मज़ा आता है, बड़ा अच्छा लगता है कॉम्बिंग करना। तो देखिए मैं उसके बिल्कुल सिंपल सिंगल स्लीक ब्रेड बना रही हूँ, बिल्कुल आसान तरीके से जो ब्रेड बन जाती है। और आप देखिए ब्रेड कितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है उसके बालों में। जब भी आप ऑयलिंग करते हैं ना उसके बाद इसी तरह से ब्रेड बनाकर रख लीजिए, बालों को ओपन ज़्यादा मत छोड़िए, आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी बिल्कुल नहीं होगी। रात को सोते टाइम में आप इस तरह से लूज़ ब्रेड बनाकर रख सकते हैं। तो देखिए गाइस कितनी सुंदर उसकी ये वाली ब्रेड लग रही है और कितने लंबे उसके बाल लग रहे हैं। तो गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आप कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं ये भी बताना। होप गाइज़ आपने वीडियो को अभी तक लाइक ज़रूर कर दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए thank you, bye.